Hi guys, my name is Adnan Khan and welcome to my YouTube channel. So guys, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं General features of Scapula. हम Scapula के जनरल फीचर्स के बारे में आज पढ़ेंगे, तो चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो इससे प्रीवियस वीडियो में जैसे मैंने तुम्हें पढ़ाया था Scapula की साइड डिटर्मिनेशन, वह मैंने तुम्हें बताया था कि Scapula के पास दो सरफेस होते हैं, one is dorsal surface and second one is costal surface. बाकी सारी चीज़ें इसके पास तीन तीन होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इसके पास तीन बॉर्डर होते हैं, कौन कौन से? This one is lateral border, this one is medial border and this one is superior border. इसके पास तीन प्रोसेस होते हैं, कौन कौन से? This one is spinous process, this one is acromion process and this one is coracoid process. इसके पास तीन एंगल होते हैं, पहला सुपीरियर एंगल, दूसरा इंफीरियर एंगल एंड तीसरा लेटरल एंगल। ठीक है, हम वन बाय वन इसको कवर करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिख लेते हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसके अंदर सरफेस के बारे में। इसके पास टू सरफेस होते हैं। जैसे मैं तुम्हें नोट्स बनवा रहा हूँ, तुम हैंड टू हैंड अपने नोट्स को पूरा करो, जिससे तुम एग्जाम टाइम पर रिवीजन करोगे तो ईजिली रिवीजन कर सकोगे। तो उसके पास टू सरफेस होते हैं, कौन कौन से? यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। एक होता है इसके पास कोस्टल सरफेस और एक होता है इसके पास डोर्सल सरफेस। ठीक है, हम वन बाय वन इसको कवर करने की कोशिश करेंगे। अगर हम बात करते हैं इसके कोस्टल सरफेस की, this one is costal surface, तो ये कॉन्केव होता है और इसके ऊपर तीन लॉन्गिट्यूडनल रिजेस प्रेजेंट होती है। जैसे आप देख सकते हैं मैंने स्केच पेन से बना रखी है, ये इसके पास तीन लॉन्गिट्यूडनल रिजेस प्रेजेंट होती हैं। फर्स्ट पॉइंट ये कॉन्केव होता है, दूसरा पॉइंट इसके पास लॉन्गिट्यूडनल रिज होती है, तीसरा पॉइंट ये थोरेसिक केज की कॉन्वेक्सिटी पे जाकर अटैच हो जाता है। इस तरीके से, इस तरीके से अटैच होता है इसका कोस्टल सरफेस। ठीक है, हम इसको एक बार नोट डाउन कर लेते हैं। जैसे कोस्टल सरफेस में हमने क्या पढ़ा, ये कॉन्केव होता है और दूसरा इसके पास थ्री लॉन्गिट्यूडनल रिजेस प्रेजेंट होती हैं। ठीक है, इतना ही शॉर्ट शॉर्ट में पढ़ेंगे। आप अपनी बुक से इसको एक बार पढ़ कर देखना, एनाटॉमी की बुक से आपको इजीली सब कुछ समझ में आ जाएगा। हम बात करते हैं इसके डोर्सल सरफेस की। तो देखो इसका जो डोर्सल सरफेस है उसको डिवाइड करता है एक spine, this is called spinous process. ये स्पाइन इसको डिवाइड करता है into supraspinous fossa and infraspinous fossa में। ठीक है, तो हम पहले ये नोट डाउन करते हैं इसके अंदर dorsal surface Dorsal surface are divided into two parts. First one is supraspinous fossa and second one is infraspinous fossa. आप जिस तरीके से ये प्रोनाउंसिएशन कर सकते हैं वैसे कर सकते हैं, ठीक है, बाय स्पाइन, ठीक है। इस स्पाइन से डोर्सल सरफेस के दो पार्ट हो गए, एक सुप्रास्पाइनस फोसा और एक इंफ्रास्पाइनस फोसा। अगर हम बात करते हैं कोस्टल सरफेस की, तो कोस्टल सरफेस को हम बोलते हैं सब कैपुलर फोसा, ठीक है। अब हम मूव करते हैं इसके बॉर्डर की तरफ। इसके बॉर्डर्स तीन होते हैं, एक लेटरल, एक मीडियल और एक सुपीरियर, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसके तीन बॉर्डर पढ़ेंगे। यहाँ पर हम लिख लेते हैं, अब सेकंड पॉइंट होगा हमारा बॉर्डर्स का। तीन होते हैं। First one is lateral border, second one is medial border and third one is superior border, ठीक है। अब इसका जो लेटरल बॉर्डर होता है, मैंने तुम्हें साइड डिटर्मिनेशन में भी पढ़ाया था, इसका लेटरल बॉर्डर थिक होता है और इसका लेटरल बॉर्डर मूव एक्सटेंड करता है ग्लेनॉइड कैविटी से इंफीरियर एंगल की तरफ। और इसका जो लेटरल बॉर्डर है, लेटरल बॉर्डर के जस्ट अबव, जस्ट अबव एक ट्यूबरकल प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं इंफ्राग्लिनोइडल ट्यूबरकल। ये दिख रहा है आपको, इसे हम बोलते हैं इंफ्राग्लिनोइडल ट्यूबरकल। क्यों? क्योंकि ग्लेनॉइड कैविटी के जस्ट नीचे है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे हम, इंफ्राग्लिनोइडल ट्यूबरकल। समझ में आ रही है बात? और ये जस्ट लेटरल बॉर्डर के ऊपर प्रेजेंट है, तो इसको हम बोलेंगे at upper end it present the infraglenoidal tubercle. तो हमें लेटरल बॉर्डर में क्या लिखना है, it extend glenoidal cavity to inferior angle. First point ये हो गया। सेकंड पॉइंट क्या लिखेंगे, it upper ends, it present the infra glenoid tubercle. दूसरी चीज हमें पता है कि ये एक, ये थिक होता है, ठीक है, लेटरल बॉर्डर थिक होता है, मीडियल बॉर्डर होता है इसका थिन, और सुपीरियर बॉर्डर भी थिन होता है। अब हम बात करेंगे इसके मीडियल बॉर्डर की। तो देखो जो इसका मीडियल बॉर्डर है, जैसे हमें दिख रहा है ये कैसा है, थिन है। इसका मीडियल बॉर्डर थिन होता है और कहाँ से कहाँ एक्सटेंड करता है, सुपीरियर एंगल से इंफीरियर एंगल की तरफ एक्सटेंड करता है। तो हमने यहाँ पर थिन लिख लिया, it extend from superior angle to inferior angle. Next हम बात करेंगे इसमें सुपीरियर बॉर्डर की। तो this one is superior border. Superior border is also thin. तुम्हें दिख रहा होगा सुपीरियर बॉर्डर इसका थिन है और शॉर्टर है, ठीक है। तो इसके अंदर दो पॉइंट लिखना है, सुपीरियर बॉर्डर थिन होता है और शॉर्टर होता है, और ये कहाँ प्रेजेंट होता है, near the root of coracoid process. दिख रहा है ना, this one is coracoid process, और ये कोराकोइड प्रोसेस की रूट है, और कोराकोइड प्रोसेस की रूट से ही स्टार्ट क्या हो रहा है हमारा सुपीरियर बॉर्डर। तो इसके अंदर हमें क्या पॉइंट लिखना है, वो पॉइंट ध्यान से लिखना। ये क्या होता है, थिन होता है, हमने लिख दिया, and shorter, thin and shorter. Next line से क्या लिखेंगे हम, near the root of the coracoid process, correct. हमने इसके अंदर दो सरफेस पढ़ ली, दो बॉर्डर पढ़ लिए। अब हम बात करेंगे इसके एंगल्स की। जैसे मैंने तो बताया कि Scapula के अंदर सारी चीज़ तीन होती हैं, तो इसके अंदर एंगल्स भी कितने होंगे, तीन होंगे। एंगल भी तीन होंगे इसके, कौन कौन से, एक सुपीरियर एंगल, दूसरा एक inferior angle, and third one is lateral angle, ठीक है। तीन एंगल होंगे इसके अंदर। तो देखो जो इसका सुपीरियर एंगल है this one, इसको कवर करती है एक मसल जिसका नाम है ट्रिपेजियस मसल। आपको देखो यहाँ पर साइड में दिख रही होगी एक ट्रिपेजियस मसल का डायग्राम, ठीक है। अगर हम बात करते हैं इसके इंफीरियर एंगल की, this one is inferior angle, इसको कवर करती है एक मसल जिसका नाम है लेटिस्मस डोर्साई मसल। जैसे कि तुम देख पा रहे हो इसने इसको इस तरीके से कवर किया हुआ है। अगर हम बात करते हैं इसके लेटरल एंगल की, तो लेटरल एंगल बियर्स करती है एक glenoidal cavity. This one is lateral angle and इसके पास क्या है, एक लार्ज ग्लेनोइडल कैविटी। तो इसके अंदर हमें क्या लिखना है, सिर्फ तीन पॉइंट लिखने हैं तीन एंगल में। First superior angle, superior angle is covered by trapezius, ठीक है। Second one inferior angle is covered by latissimus dorsi and lateral angle, lateral angle bears glenoid cavity, जिसको हम ग्लेनोइडल फोसा भी कहते हैं, ठीक है। हमने इसके अंदर दो सरफेस, तीन बॉर्डर और तीन एंगल पढ़ लिए हैं। अब हमारे पास क्या बचा पढ़ने के लिए, सिर्फ इसके तीन प्रोसेस। अब हम इसके प्रोसेस की तरफ मूव करते हैं। तो देखो तीन प्रोसेस कौन कौन से होते हैं। पहला इसमें ट्रायंगुलर स्पिनस प्रोसेस, ठीक है, दूसरा एक्रोमिनन प्रोसेस एंड तीसरा कोराकोइड प्रोसेस। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके स्पाइनस प्रोसेस से। तो देखो तुम्हें दिख रहा है ये स्पाइनस प्रोसेस, इसका जो पोस्टीरियर बॉर्डर होता है इसके पास दो लिप होते हैं, एक अपर लिप और एक लोअर लिप। अगर हम बात करते हैं एक्रोमियन प्रोसेस के, इसके पास दो बॉर्डर और दो सरफेस होते हैं। This one is lateral border and this one is medial border. This one is superior surface and this one is inferior surface. This this is called acromion process. अगर हम बात करते हैं कोराकोइड प्रोसेस की, तो ये क्रॉस बीक लाइक होता है, मतलब कौवे की चोंच की तरह ये होता है और ये डायरेक्टेड फॉरवर्ड एंड लेटरली, इसका जो ओरिएंटेशन होता है वो लेटरली एंड फॉरवर्ड ही होता है। ठीक है, तो ये हो गया इसके प्रोसेस के बारे में। हम प्रोसेस के बारे में भी एक बार नोट डाउन कर लेते हैं। हम यहाँ प्रोसेस के बारे में नोट डाउन कर लेते हैं। इसके पास होते हैं थ्री प्रोसेस। कौन कौन से? First spinous process, second acromion process and third one is coracoid process. Spinous process का जो पोस्टीरियर बॉर्डर होता है उसके पास दो लिप होते हैं, एक अपर लिप और एक लोअर लिप। अगर हम बात करते हैं एक्रोमियन प्रोसेस की, इसके पास होते हैं दो बॉर्डर और दो सरफेस। दो बॉर्डर कौन कौन से होते हैं इसके पास? एक होता है लेटरल बॉर्डर और एक होता है मीडियल बॉर्डर। दो सरफेस कौन से? एक सुपीरियर सरफेस और एक इंफीरियर सरफेस। और अगर हम बात करते हैं कोराकोइड प्रोसेस की, तो, तो ये ओरिएंटेड होता है directed forward and slightly lateral. ठीक है, तो इस तरीके से हमारे Scapula बोन के जनरल फीचर्स यहाँ पर फिनिश हो जाते हैं। एक बार मैं फिर से इसको तुम्हें रिवीजन करवा देता हूँ। इसके पास दो सरफेस होते हैं, एक डोर्सल सरफेस और एक कोस्टल सरफेस। जो डोर्सल सरफेस होती है इसको डिवाइड करती है कि spine into supraspinous fossa and infraspinous fossa. अगर हम कोस्टल सरफेस की बात करते हैं इसको हम सब कैपुलर फोसा भी कहते हैं। इसके पास तीन बॉर्डर होते हैं। First one is lateral border. Lateral border इसका थिक होता है और इसके ऊपर एक इंफ्राग्लिनोइडल ट्यूबरकल प्रेजेंट होता है। अगर हम बात करते हैं मीडियल बॉर्डर की, ये एक्सटेंड करता है सुपीरियर एंगल से इंफीरियर एंगल की तरफ। और अगर हम बात करते हैं तो ये शॉर्टर होता है, थिन होता है और कहाँ पर प्रेजेंट होता है? Near the root of the coracoid process. This is a coracoid process के रूट पे प्रेजेंट होता है हमारा सुपीरियर बॉर्डर। इसके बाद मैंने तुम्हें पढ़ाया इसके तीन एंगल होते हैं। जो इसका जो फर्स्ट एंगल होता है इसको कवर करती है एक मसल जिसका नाम है ट्रिपेजियस। और अगर हम बात करते हैं इसके इंफीरियर एंगल की तो इसको कवर करती है एक मसल जिसका नाम है लेटिस्मस डोर्सा है। अगर हम बात करते हैं इसके लेटरल एंगल तो इसके लेटरल एंगल बियर करती है एक लार्ज ग्लिनोइडल कैविटी। ठीक है, इसके बाद मैंने तुम्हें इसके तीन प्रोसेस पढ़ा है। कौन कौन से process? First one is spinous process. Spinous process का जो पोस्टीरियर बॉर्डर है इसके पास दो लिप होते हैं, एक upper lip and second one is lower lip. फिर मैंने तुम्हें पढ़ाया इसमें acromion process. Acromion process contain two borders and two Surfaces. First one is the lateral border and the medial border, and two surfaces superior and inferior surface, and coracoid process is oriented directed forward and laterally. ठीक है, तो ये हमारे जनरल फीचर हो गए Scapula बोन के। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे इसके कुछ अटैचमेंट की। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपनी प्रॉब्लम मुझसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें और मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। Okay, thank you so much.